नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब आशा करतो हूं आप सभी अच्छे होंगे जैसा कि थमनेल देखके आपको पता चली कि आओगा कि मैं एक लाइब वेबिनार करने वाला हूं यह वेबिनार ओटोकेड पे रहेगा बिल्कुल बेसिक से लेके जो एडवांस लेवल तक रहे जिसमें आप कंप्लीट ओटोकेड को सिखाएं जिसमें आप भी हम मुझसे कोश्चन पूछ पाएं जो भी चीज आप करना चाहते हैं ओटोकेड में वो कर पाएं तो उसके लिए मैं एक वेबिनार ओर्गनाइज करने वाला हूं जो डेट रहेगी वेबिनार की वो रहेग तुस्टे को जो शाм को 5 वजे से मैं स्टार्ट करने वाला हूं तो उस्सी के बारे मेंकिन कैसे कट किया जाता है किस-किस चीजों को ध्यान रखते हैं, कितनी commands होती है, किन commands को आप use करते हैं mostly, आप देखो सीखने को तो हम 100-100-200 commands भी सीख सकते हैं, बट जो AutoCAD पर अगर मैं आपको कोई भी काम करने के लिए दूँ, तो आप maximum 7-10 commands होते हैं, जिनको आप use करते हो, तो मैं बताऊंगा कि कौ कौन सी command है, जो आपके लिए must है, जो आपको सीखनी चाहिए, एक drawing बनाने के लिए किन-किन command होती है, फिर मैं आपको बताऊंगा कैसे print निकाला जाता है, कहा कहा पर दिक्कत आती है, उस चीज को scale कैसे किया जाता है, जो आपके paper sizes होते हैं, A series, A4, A3, A2, ये कहा कहा पर use ह होते हैं, वो सब चीजे मैं उसके अंदर cover करने वाला हूँ, कम से कम ये 2-3 घंटे का आपका workshop रहेगा, इसमें आप मुझसे question भी पूछ सकते हैं, ठीक है, और इसमें आप अपने doubts भी लेके आ सकते हैं, आप doubts मुझसे पूछ सकते हैं, AutoCAD से related, ये जो रहेगा, उसके store पे जाने के बाद आपको यहाँ पे course मिलेगा, live webinar on understanding AutoCAD for beginners, आप इस पे click करें, आप यहाँ पे देख पाएंगे, जो आपकी registration फीस रहेगी, सिर्फ 89 रुपीज में आप इसे खरीच सकते हैं, 89 रुपीज में आप complete AutoCAD को सीख सकते हैं, webinar अटेंट कर सकते हैं, और उसके ब और आप इसे pay कर सकते हैं, अब इसको करने का आपका benefit क्या रहेगा, अगर आप इसे 89 रुपीज में purchase करते हैं, तो सबसे पहला benefit आप complete AutoCAD सीख जाओगे, जो beginners को complete AutoCAD के बारे में पता चलेगा कि AutoCAD actual में क्या है, किस तरीके से projects बनाये जाते हैं, एक बिल्कुल EGC language में हम discuss करेंगे, आप question पूछेंगे, मैं उसके answers दूँगा, आपको, आपके doubts clear होंगे, second list का benefit क्या रहेगा, मैं आपको certificate प्रवाइड करूँगा, जैसे ही आपका course यहाँ complete हो जाएगा, उसके बाद जितने भी registration होंगे, उनको मैं E-certificate प्रवाइड करूँगा, अब बात करते ह यह course करना चाहिए, जो beginner है, जो मैं आपको बता चुका हूँ, जो सीखना चाहते है AutoCAD, या फिर AutoCAD भूल गए है, वो commands को सीखना चाहते हैं, उनके लिए brush up हो जाएगा, बिल्कुल easy language में आप उस चीज को सीख सकते हैं, कौन-कौन यह course ना करें, जो advanced level पे AutoCAD जानते हैं, जो already work करते हैं, जिनको complete AutoCAD आता है, जो चाहते हैं कि नहीं मेरे को जूरत नहीं है सीखने की AutoCAD, मैं already AutoCAD सीख चुका हूँ, तो वो ना भी purchase करेंगे, तो कोई issue नहीं है उनके लिए, उनके लिए मैं other software लेके आने वालों आगया आने वाले time में, जिसे Revit Architecture हुआ, 3ds Max कितना time का करूँ, क्या के topics में उसके अंदर cover करूँ, आप मेरे को comment section में बता सकते हैं, आप मेरे को बता सकते हैं कि next webinar किस चीज़ पर मैं arrange करूँ, आप मेरे को बता सकते हैं कि जिन जिन लोगों ने मेरे courses को purchase किये हैं, उनको किस-किस topic पर वीडियो चाहिए, वो आप मेरे क को बता सकते हैं, मैं try करूँगा कि उन topics पर वीडियो बनाके मैं app पे upload करूँ, और ऐसा नहीं है कि मैं YouTube पे upload नहीं करूँगा, मैं YouTube पे भी upload करूँगा, और app पे भी upload करूँगा, ये रहेगा, app पे कुछ ज्यादा upload करूँगा, YouTube पे थोड़ा कम upload करूँगा, क्योंकि जिस इस वीडियो को शेर करें, ताकि सभी लोग इस वीडियो का benefit उठा पाएं, और जो live webinar में Tuesday को arrange करने वालों 13th April को सभी जितना ज्यादा हो सके, register करें, और वहाँ पे सीखने का आपको बहुत अच्छा मोगा मिलने वाला है, और आपको उसके साथ सा certificate भी मिलेगा, so thank you so much दोस झालों 14th April 2019